यूपी में उनसठ हजार शिक्षकों को फिलहाल Supreme Court से एक फौरी राहत जरूर मिल गई है। Supreme Court ने हाई कोर्ट के उस आदेश पर रोक लगाई है जिस आदेश में हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को तीन महीने के अंदर दोबारा मेरिट लिस्ट बनाने के लिए कहा था। हालांकि इस आदेश के बाद तमाम शिक्षकों के नौकरियों पर खतरा मंडराना शुरू हो गया और वो तमाम शिक्षक जो सेलेक्टेड थे उन लोगों ने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया। आज Supreme Court ने फिलहाल उस पर रोक लगाई। तमाम जो शिक्षक हैं और उनके जो वकील हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं, हम इन्हीं से समझते हैं। सर, Supreme Court की अगर बात करें तो आज Supreme Court ने क्या कुछ आदेश दिया?
आज आइटम नंबर 16 पे लीडिंग एसएलपी रवि कुमार सक्सेना के नाम से लगी थी, जो कि चयनित शिक्षकों की तरफ से थी, उसको मैंने फाइल किया था। और ये जनरल कैटेगरी के बच्चे जो कि ओपन कंपटीशन दे करके सिलेक्ट होकर के पाँच साल से काम कर रहे थे, हाई कोर्ट ने उनको गलत तरीके से रिजर्वेशन का गलत तरीके से इंटरप्रिटेशन करके लिस्ट को रीड्रॉ करने के लिए बोला। उसको आज हमने उच्चतम न्यायालय में जो चैलेंज किया, उस पर कहीं ना कहीं उच्चतम न्यायालय हमसे सहमत हुआ और उस पर स्टे लगाया है।
क्या कितने कितनी बड़ी सहजता है और फिलहाल कितना रिलीफ है?
देखिए, रिलीफ आज बहुत मिला। हम लोग नब्बे प्रतिशत हम हम अपने आप को मानते हैं कि हम केस में आगे हैं, क्योंकि सर 115 नंबर पाकर मैं बाहर बैठूं और जो 90 नंबर पाकर जो व्यक्ति वो जाके नौकरी करे, ये कहाँ का सामाजिक न्याय है बताइए। हम एक बार भी आरक्षण का लाभ नहीं ले रहे हैं और उनको टीटी में आरक्षण चाहिए, उनको एज रिलैक्सेशन के नाम पे, उनको फीस के नाम पे, उसके बाद में जब
आप लोग बढ़ा रहे थे क्या लंबे समय?
हम लोग, हमारा विद्यालय निपुण है सर, हम चार साल से पढ़ा रहे हैं मेहनत से। अब
सिंगल जज ने बोला है।
इस आदेश के बाद अब आप लोगों के ऊपर कहीं ना कहीं खतरा था?
नहीं सर, खतरा नहीं। आप बताइए, एक बैंक ने नोटिस जारी कर दिया कि जो उनहत्तर हजार के शिक्षित शिक्षा शिक्षक हैं, चयनित हैं, उनको ना तो लोन दिया जाए और जो लोन दिया गया वो रिकवरी कर लिया जाए। यानी इस प्रकार से डबल बेंच के आर्डर आने के बाद में हम लोगों का किस प्रकार से मानहानि हो रहा है, इसका सर कौन होगा? तकलीफें होती है लोग, यानी जो ऐसे लोग हम पर उंगली उठा रहे हैं, यानी 115 नंबर, यानी 8-8 घंटे पढ़ने के बाद में हम नौकरी पाते हैं, उसके बाद में एक ऐसा आर्डर आ जाता है कि इनको बाहर कर दीजिए, उसके बाद लोग बोली बोलते हैं सर, तकलीफ होती कि नहीं होती?
हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है। तो क्या लगता है कि अब Supreme Court के इस आदेश के बाद आप लोग को राहत मिल गई?
बिल्कुल राहत मिल गई। तेईस तारीख की डेट लगी हुई है, तब हमें पूर्ण विश्वास है कि क्या कहते हैं जो ऑर्डर आएगा वो हमारे पक्ष में आएगा। उनहत्तर हज़ार की जो सूची है वो बची रहेगी, जो नौकरी कर रहा है वो करता रहेगा।
हमारी भर्ती जो हुई थी उनहत्तर हज़ार, उसमें उनहत्तर हज़ार सेलेक्टेड कैंडिडेट्स में लगभग अड़तालीस हज़ार रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट सेलेक्ट हुए। उसमें उन्नीस हज़ार प्लस कुछ जनरल कैटेगरी के थे। अब इसमें ये बोला जा रहा है कि जो जनरल की सीटें उन्नीस से बीस हज़ार पे आरक्षण विसंगति हुई है, अगर ये सारी सीटें दे दी जाएंगी तो जनरल के कैंडिडेट कहाँ जाएंगे? तो ये सारा मेन मुद्दा है हमारा।
कितनी राहत, कितना?
खुश हो आज?
राहत की बात जहाँ तक रही, हम लोग आरक्षित वर्ग के हैं और डबल बेंच में हम लोग जीत कर आए हैं। जैसा कि माननीय उच्च उच्च न्यायालय ने आदेश दिया है कि लिस्ट को रिविजिट करिए, ठीक? तीन महीने का समय दिया गया है, जबकि सरकार लेट लपाट कर रही है, जबकि एनआईसी से ज़्यादा समय लगता नहीं है।
तो Supreme Court ने तो बोल दिया ना कि अब हम सुनेंगे, फाइनल डिस्पोजल पर सुनेंगे।
बिल्कुल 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 उन्होंने मंडे को डेट लगाई है आगे। तो वहाँ पर वहाँ पर जितने Supreme Court के आर्डर हैं सारे लगे हुए हैं कि किस प्रकार क्या नाम है एटीआरई को लेकर जिस कहा जा रहा है कि भर्तियाँ हुई।
हाँ, किस तरह भर्तियां हुई वो देखी जाएगी। तो Supreme Court में ये तमाम फिलहाल शिक्षक थे जो पढ़ा भी रहे हैं, कोई चार साल से कोई पाँच साल से, ये तमाम शिक्षक हैं। हालांकि इस पूरे मामले में अब समीक्षा देश की सबसे बड़ी अदालत करेगी और ये देखेगी कि हाई कोर्ट का जो आदेश है क्या वाकई वो सही है या फिर उसमें बदलाव करने की आवश्यकता है। लेकिन Supreme Court ने अपने आदेश में ये बड़ी बात जरूर कही कि इस पूरे मामले में हम एक बड़ी सुनवाई करेंगे और जब तक Supreme Court इस मामले में बड़ी सुनवाई नहीं करता तब तक हाई कोर्ट का आदेश निष्प्रभावी रहेगा। ये जायज है कि Supreme Court के इस आदेश के बाद अब उनसठ हजार शिक्षकों को एक बड़ी राहत फिलहाल मिल तो जरूर गई है, लेकिन आखिरी फैसला देश की सबसे बड़ी अदालत को लेना है। अदालत ये तय करेगी कि भविष्य में उनसठ हजार शिक्षकों का शिक्षा को लेकर भविष्य क्या होगा। देखना यह भी होगा कि उत्तर प्रदेश सरकार आने वाले दिनों में इस पूरे मामले को लेकर अपना क्या कुछ जवाब Supreme Court में दाखिल करती है। वीडियो जर्नलिस्ट विकास राय के साथ सुशील पांडे, न्यूज़ नेशन।